गाइस जो आज की ये वीडियो है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। जी हाँ गाइस, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल में online exam में चीटिंग करने का दो से तीन ऐसी सीक्रेट टिप्स बताने वाला हूँ जिसको ना तो आपका सॉफ्टवेयर ना ही सेंसर, क्या सेंसर का बाप भी नहीं पकड़ पाएगा। जी हाँ गाइस, आप समझ सकते हो रत्ती भर भी मतलब आपका सेंसर उसको कैसे नहीं कर पाएगा। एकदम हंड्रेड परसेंट क्या है, एक सौ दो परसेंट सेफ ट्रिक है जिससे आप इजीली एकदम आसानी से चीटिंग कर सकते हो। मेरा उद्देश्य देखो चीटिंग को बढ़ावा देने का नहीं है, सिर्फ मैं नॉलेज के पर्पज़ से बना रहा हूँ। और साथ ही देखिए रजिस्ट्रेशन कब करना mock test के लिए, इसको भी वीडियो में हम लोग कंप्लीट डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सीक्रेट टिप्स क्या है इसको भी डिटेल में जानेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को पूरा बात करके जरूर दोस्तों में शेयर करिएगा। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि आपको mock test के लिए रजिस्ट्रेशन किस डेट से कहां पर करना है, first year, second year, third year और फाइनल ईयर वालों को। इसके बाद हम लोग बात करेंगे जो हमारी चीटिंग की ट्रिक्स है, कुछ दो से तीन ट्रिक्स है जो कि हंड्रेड परसेंट सेफ है, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये लिखा गया था नोटिस में कि पंद्रह से, यहाँ पर देखिए आप लोग देख सकते हो बारह से अट्ठारह तक अंतिम सेमेस्टर वाले छात्रों का मतलब एग्जाम होगा mock test का, और पंद्रह से पच्चीस के बीच first year, second year, third year का होगा। तो बारह से अट्ठारह के बीच मतलब फाइनल ईयर वालों का होगा। तो बारह तारीख से पहले आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। बारह तारीख से पहले ग्यारह को ही आपके ईमेल आईडी पर देखो जब भी होगा एक सर्कुलर आएगा और आपके कॉलेज वालों को भेजा जाएगा। तो आपके ईमेल आईडी पर आपका पासवर्ड और जो लिंक रहेगी एग्जाम की वो भेजी जाएगी, उसमें आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। देखो जिस लिंक से जिस लिंक से आप लोग mock test दोगे उसी, उसी लिंक से आपको हो सकता है कि फाइनल online exam भी देना पड़ेगा। तो उस लिंक को जो आएगी उसको डिलीट मत कर देना आप लोग गलती से, नहीं तो फंस जाओगे फिर, समझ गए। तो एग्जाम बारह से अट्ठारह के बीच फाइनल ईयर वालों का है, तो एक दिन पहले मतलब एग्जाम से आपके कॉलेज को नोटिस आ जाएगी, लिंक उंक सब आपके ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा। और उसी प्रकार first year, second year, third year का पंद्रह से पच्चीस में है तो इनका भी एक दो दिन पहले इनके ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा सब कुछ, और आपको कॉलेज वाले इन्फॉर्म कर देंगे। तो ये हो गई हमारी चीज़ें। अब हम बात करते हैं अपने सीक्रेट ट्रिक्स के बारे में। देखिए मेरा कोई पर्पज़ ऐसा नहीं है कि यार नकल को बढ़ावा दो, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी बोलेंगे वीडियो में मतलब कमेंट सेक्शन में कि आप नकल को बढ़ावा दे रहे हो। मेरा कोई ऐसा पर्पज़ नहीं, सिर्फ मैं नॉलेज के पर्पज़ से बना रहा हूँ कि आप लोग जानो और बाकी का आप लोग समझदार हो, आपको क्या करना क्या नहीं करना वो आप लोग खुद डिसाइड कर सकते हो। तो चलिए,
चाहे कोई डाउट हो, चाहे कोई कॉन्सेप्ट हो, चाहे कोई बोर्ड हो या चाहे कोई जेई नीट का एग्जाम, सबका सोल्यूशन है Filo app पर। यहाँ पर आपको तीन स्टेप में अपने सवालों का आंसर पा सकते हो। सिंपली आपको गूगल प्ले स्टोर या अपने ऐप स्टोर पर जाके Filo app सर्च करके उसको डाउनलोड कर लेना अपने मोबाइल फ़ोन में। यहाँ पर आपको फिर मोबाइल नंबर डाल के इसको साइन अप कर लेना है। जैसे ही आप साइन अप करके कंटिन्यू पर क्लिक करते हो, आपको अपना फ़ोटो ले लेना है, जो भी क्वेश्चन हो या उसको टाइप करके आप इंडिया के एक्सपर्ट से अपने सवालों के आंसर पा सकते हो। विद इन साठ सेकेंड में आप कनेक्ट हो जाओगे लाइव, जो भी आपके एक्सपर्ट हैं इंडिया के टॉप।
क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट?
लिंक है, जाओ वहाँ से ऐप को डाउनलोड करो और जो मैंने Referal code प्रोवाइड किया उसको यूज करने पर दस परसेंट का Discount मिलेगा। इस वीडियो में देखिए मैं आपको दो ट्रिक्स बताने वाला हूँ। जी हाँ गाइज, दो ट्रिक्स बताने वाला हूँ यहाँ पर इस वीडियो में, जो कि दोनों ही ट्रिक्स बहुत ही सेफ़ है और बहुत ही मज़ेदार है। शायद कुछ लोगों को पता होगा और कुछ लोगों को पता ना हो, तो जिनको पता ना हो तो देख लो और शेयर तो वीडियो को ज़रूर करना, लाइक कर दो अभी से एक और शेयर भी कर देना दोस्तों में। देखो पहली ट्रिक्स है जो कि ये बहुत ही ज़्यादा सेफ है, मुझे काफ़ी अच्छी लगी। अब इसको एग्जाम में मत ट्राई करना। मैं तो देखो भाई, मैं किसी नकल को बढ़ावा नहीं दूंगा, मैं तो यही कहूँगा आप लोग पढ़ाई लिखाई करो, लेकिन फिर भी जान लो। देखो नकल की पहली ट्रिक्स क्या है, ट्रिक्स नंबर वन। इसमें आपको क्या करना है, ध्यान से सुनना आप लोग, मैं क्या बातें बोल रहा हूँ। देखो इसमें आपको क्या करना होगा कि आप एग्ज़ाम देने बैठे हो, यहाँ पर मान लो आप ये बैठे हो, समझ गए, यहाँ पर आप बैठे हो, यहाँ पर मोबाइल लिए हो और यहाँ पर इस तरह आपका हाथ है, समझ गए, इस तरह मोबाइल पकड़े हो, समझ रहे हो आप। यहाँ पर कुर्सी है, आप लोग इस पर बैठे हो, ये मोबाइल है, यहाँ पर मोबाइल रखी गई है, ये आप लोग एग्जाम दे रहे हो। तो सबसे मतलब सेफेस्ट तरीका है कि ए के टी ने आपको ए फोर साइज पेपर और पेन और कैलकुलेटर अलाउ किया, सबको पता होगा। तो आपको चार से पाँच ए फोर साइज पेपर ले लेना है और उसके बाद क्या करना है, इसमें देखो आपको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मैं धीमे से क्वेश्चन पढ़ के उसका विकल्प बोल दूंगा, मेरे साइड का दोस्त बैठा रहेगा वो सुन लेगा, तो इस तरह पकड़े जाओगे। तो यहाँ पर क्या करना है, मोबाइल में सीधे इस तरह देखना है क्वेश्चन, और क्वेश्चन इतना तो आपके पास टैलेंट होगा कि क्वेश्चन इधर देखो आप लोग और इधर राइट करो। पहला क्वेश्चन डाल के इधर जो क्वेश्चन है पेन से लिखो, ऑप्शन भी दे दो, समझ गए, धीमे से। अब इतना सब लोग है कि मोबाइल में आप लोग क्वेश्चन देख के नीचे ए फोर साइज या किसी कॉपी पर लिख सकते हो आसानी से। तो क्वेश्चन लिख कर धीमे से इस पेपर को क्या करो, यहाँ पर इस तरह पेपर रहेगा, यहाँ पर आप बैठे रहेंगे मोबाइल, इस पेपर को धीमे से इधर खिसका दो। इधर जो बैठा रहेगा ये आपका मतलब क्वेश्चन देख लेगा, आराम से इजीली पढ़ लेगा, उसका सोल्यूशन बता के कौन सा सही रहेगा टिक्स, ये वापस आपको वही पेपर भेज देगा। इजीली आप फिर से कर लोगे, फिर सेकंड क्वेश्चन चलेगा, थर्ड क्वेश्चन चलेगा, आराम से। ये ट्रिक्स बहुत ही सेफ यार, बहुत ही मज़ेदार ट्रिक्स है। अब आप लोग खुद समझदार हो, आपको अपनाना है या नहीं अपनाना वो आप लोग समझ लेना। तो समझ गए ये ट्रिक्स, आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे कि आप लोगों को तीन चार ए फोर साइज पेपर ले लेना है, हो सके तो एक एक क्वेश्चन करके करना, नहीं दो तीन इस पर कॉपी कर लेना, लिख लेना पेन से। इसके बाद बगल इस तरह खिसका देना, इधर बैठा हुआ इंसान आपका चेक कर लेगा, जो सही रहेगा वो मार के टिक दे देगा। और ऐसा नहीं कि कैमरा एक एक चारों तरफ घुमाएगा, चारों तरफ घुमाएगा तो धीमे से इशारा करना, वो उस साइड भाग जाएगा, इतने जल्दी तो हो ही जाएगा सबका, समझ गए। पहली ये ट्रिक्स थी, आप लोग समझ गए होंगे, नहीं समझे हो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करना, मैं पर्सनली समझा दूंगा। और दूसरी जो ट्रिक्स है ये तो बहुत सारे लोग जानते भी होंगे कि एक टेबल रहेगा, यहाँ पर लैपटॉप रहेगा, यहाँ पर आप रहेंगे बैठे हुए, इस तरह एग्ज़ाम दे रहे हो, लैपटॉप के पीछे यहाँ पर मोबाइल रख लेना एक, और मोबाइल रख लेना, ये वाला हाथ इधर से इधर जाएगा और यहाँ पर आप इजीली एकदम कंटिन्यू इसमें पढ़ो। और आपके पास देखिए टाइपिंग का हुनर होना चाहिए, मतलब कुछ लोग होते हैं ना जिनको टाइपिंग का हुनर होते हैं, इसका फ़ायदा बहुत अच्छे से उठाएंगे। यहाँ पर आप इसमें देखोगे, क्वेश्चन पढ़ोगे, हल्का सा मुंडी ऊपर या साइड करके यहाँ पर आप लोग टाइपिंग इजीली कर लोगे। अब जिसको टाइपिंग नहीं करनी आती तो ये वो इस वाले ट्रिक में फंस जाएगा, लेकिन पहले वाले ट्रिक इजीली कर लेगा। तो समझ गए, ये वाली ट्रिक है कि पूरा आपका लैपटॉप इस तरह रहेगा सामने, यहाँ पर कैमरा रहेगा, समझ रहे हो, ये लैपटॉप है, यहाँ पर ये लैपटॉप है, यहाँ पर कैमरा रहेगा, इस तरह आप देखेंगे इधर से हाथ जाएगा, यहाँ पर मोबाइल रहेगी, यहाँ पर कीबोर्ड रहेगा, यहाँ पर सर्च होगा आपका क्वेश्चन और हल होगा। और जब कोई रिस्की प्रॉब्लम आए कैमरे घुमाने की बात तो इधर से फिर मोबाइल हटवा दिया जाएगा, कोई एक इंसान बैठा रहेगा। तो आई होप कि आप लोग बातों को समझ गए होंगे। अब देखो फिर से मत बोलना कि ये आप नकल को बढ़ावा दे रहे हैं, प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरा नकल बढ़ावा देने का कोई इंटेंशन नहीं है। तो आई होप कि ये दोनों ट्रिक समझ में आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।